हलो दोस्तों कैसे आप सब मेरा नाम है आकाश राना और आप देख रहे हैं मौंटन भी वप पारवती वैली आज हम आपको मनिकन गाटी में लेग आए हैं और आज हम आपको बताएंगे कि यहां पर गरम पानी के चिश्में बहुत हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले बस्टेंड से होकर हम जा रहे हैं तो सबसे पहले यहां पर मंदिर बहुत परसी काफी मात्रा में मिलेंगे देखने को आपको यह सबसे पहले ने नामाता का मंदिर और यह सामने मार्केट और आप देख सकते हैं सामने रगुनाजी का मंदिर भी है यह रहा मंदिर श ठाकर जी इसे दिशेरे में निकाला जाता है यहां पर दिशेरा च्छे दिन का होता है और सबसे पहले दिशेरा मनिकन में ही होता है यहां पर होता तो बहुत चोटा है पर होता बहुत प्रसिद है और यह पूर लकडी से बना हुआ और अब आगे चलते हैं मार्केट की तरफ और यह देखे यहां पर मारकीट, भाई क्या ही बोले दोस्तो इतनी अच्छे मारकेट आपको कहीं नहीं मिलेगी और यहां पर इतने सारे प्रودएक्ट मिलेंगे आपको कि मतलब भरवर जो भी देखें के आप ़र चीज आपको पसंद आएगी और यहां पर मंदिर यहां पर बहुत मंदिर हैं चोटे हैं काफी बड़े हैं बॉले नाजी के रगुनाजी के नैनामाता के और यहां पर लोकल देपते के भी यहां पर आपको मैं आगे जगा भी दिखाऊंगा लोकल देपते की और यहां पर फिलाल तो लॉक्डाउन के वज़े से कुछ मार्केट पंध है तो कुछ खुली हुई है धेरे धेरे टूरिस्ट भी आना शुरू हो गया है मार्केट यहां पर बहुत लंबी काफी अच्छी है अभी तो शेटरे डॉन है काफी जगा मार्केट में मतलब आपको हर चीज मिलेगी जो आप मतलब पसंद मतलब एकदम से पसंद आएगी आपको हर चीज और काफी ज्यादा यहां पर लक्डी की चीजे मिलेंगी आपको ज देखिए यह है लोकल देटे का यहां पर जो मनिकन गाटी के देटा जो यहां पर बैठते हैं इसे ग्रिल से बंद किया गया है और यहां पर मार्केट अब आगे हम आपको बोले नाद जी का मंदिर दिखाएंगे तो चलो यह पहुंचके हम अपने बोले बाबाजी के पास औ यहां पर काफी जादा बाब मिलेंगे आपको देखने को और यह जो नीची देख रहे हैं आप यह सब गरम पानी नेचरल जो कि अपने आपी जमीन से निकलता है दर्ती से निकलता है और यह बोले नाद जी का मंदिर टॉप यह डमरू बाबाजी और यहां पर टूरिस्ट आपको फोटो में फोटोग्राफि करते हुए दीख रहे हैं और यहां पर नेचरल गरम पानी जैसे कि आप देख रहे हैं यह 100 डिग्री से अपल्पी है जो कि की आप देख सकते कि कितना उफल रहा है यहां पर आपको एक बात बता दूँ कि यहां पर आग से कोई भी खाना नहीं बनाया जाता क्योंकि यहां पर गरम पानी इतना ज़दा है कि आप गरम पानी के अंदर कोई भी वरतनक दो तो आपका खाना त्यार हो जाएगा यहां पर बड़े बड़े लंगर लगे हुए हैं जिसमें की खाना पानी से ही बनाया जाता है क्योंकि आप देख सकते हैं भी पानी में मतके रखे हुए हैं तो इसके अंदर भी कुछ न कुछ चीज तो बन रही है पानी देख सकते हैं आप कितना उबल रहा है सर्दी में यहां पर इतनी धुन पर जाती है कि गरम पानी की वज़े से जैसा कि आप देख सकते हैं कि बहुत मज़ा आता है देखने के बहुत चीज जादा ये बोलेनाद की पतिमा और साथ में ये आप मटके देख सकते हैं साथ में मंदिर ये बोलेनाद जी का मंदिर और साथ में नंदी वैल जी यहां पर लंगर जितने भी है सब करमपानी से बनाये जाते हैं जो आप मटके देख रहे हैं इनमें अभी भी चावल दाल लगाई है जैसा कि आप देख सकते हैं चावल वाला ये है और साथ में लेफट एंड साइड इसमें डाल बन रही है तो ये अपने आप ही बन रही है क्योंकि करम पान इतना जादा है ये बोले ना जी के दर्शन हो गए आपको ये मंदिर के ये सामने बोले ना थोर पारवती जी और ये हमारे सामने नंदी वैल जी हमारे रिती कौही जी नंदी वैल के कानों में कुछ कह रहे हैं कहते हैं कि यहां पर जितने भी आपकी मनों कामना होती है तो आप नंदी वैल जी के कानों में कुछ अराम से कहकर बोलेंगे तो नंदी वैल जी ये सारी बात है बोले ना जी के प तो आगी हम आपको अब गुरुदुआरी की तरफ लेकि जाएंगे कि और यहां से जब नीचे जाएंगे तो आगे आपको नाहाने के लिए कुण्ड मिलेगा यह बहुत से कुंड है होटल में रैस्टूडेंट में हर जगा मिलेंगे आपको कुंड कहीं भी जाओ नेच्छरल करम पानी सरदार जी और ये देख हरी है आप यह नहाने का कुन ये गरम और ठंडा पानी लो इसमें पूरे टंपरेशर पोरे पर इतना सकता है एतना पानी कि गरिमी में रखा होता है कि इंसान इसमें बड़ी अराम से नहां सक законч आउट साइट बाहर जाने का रास्ता भी है यहां पर कुछ देखने के लिए थोड़ा पूरा काफी अच्छा व्यू है जैसा कि आप देख रहे हैं टूरिस्ट अब धेरे-धेरे काफी बढ़ गए मास्क अभी किसी के मौ में है नहीं और टूरिस्ट फोटोग्राफी में बह पारवती के ऊपर जो पुल बना हुआ है चोटा सा यहां पर बहुत अच्छा व्यू देखने को मिलेगा आपको जैसा आप देख रहे हैं यह मनिकर्ण यह पारवती यह गरम पानी निकल रहा हुआ बाहर बाकि आप देख सकते हैं यहां की जगा यह भाई जी अपने किरन देख वाई और यह गुरुद्वारा मनिकर्ण में काफी बड़ा है काफी प्रसीद है जिसे कि यहां पर बहुत से पंजाब के लोग बहुत जाद आते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह जगा कभी भी आएंगे तो जब आप सर्दी टाइम आएंगे तो यहां पर एक नी हीट आपको कभी नहीं मिलेगी तो आपको कैसी ये वीडियो लगी कैसे गरम-पानी के चश्में और कैसे देख देखे के मंदिर लगे तो मुझे यह वीडियो बताना कासी लगी अच्छी लगे तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कुमेंट भी कर देना इसी के साथ जैहिन